हेलो फेंड्स, वेलकम टू हेलो फेंड्स टीवी, आज हम आपको बताने जा रहे हैं, हेल्थ बेनिफिट्स ओफ राइस वाटर, कि किस तरह ऐसे राइस वाटर हमारी स्केन, हेल्थ और हेर के लिए बेनिफिशिल हैं, सबसे पहले चावलों को 15-20 मिनट के लिए नॉर्मल पा एक पैन में डालेंगे, नॉर्मली हम चावल बनाने के लिए दो गुना पानी लेते हैं, लेकिन हमें अब राइस वाटर चाहिए, तो हम इसमें धाई से तीन गुना पानी जादा डालेंगे, और उबलने देंगे, इसे तेज आंच पे रखें, और कुछ देर के लिए उब जैसे कि आप देख रहे हैं, चावल उबल के तयार हो चुके हैं, और इसमें अभी पानी भी है, यही हमारा चमतकारी पानी है, जो की हमें बेनिफिट्स देगा, अब हम इस चावल के पानी को स्टेन कर लेंगे, किसी दूसरे बरतन में, यह गरम है, इसलिए मैं कपड़ा यूज़ कर रहे हैं, अब यह चावल खाने के लिए तयार है, और जो पानी है, इसे हम ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए रख देंगे, ताकि यह ठंडा हो जाए, फिर हम इसे कुछ एक कंटेनर में, कांच के कंटेनर में रखेंगे, और हम इसे यूज़ करने के अब हम बात करेंगे rice water के health benefits की, सबसे पहला health benefit है rice water का हमारे skin के लिए, rice water को रात को चहरे पर spray करें या फिर cotton से लगाएं और इसको सुभे तक सुखने दे और ठंडे पानी से धोलें, यह regular करने से आपके skin में एक जवान दिखेगी, आपके skin में glow आएगा और बहुत सुंदर अचा हो जाएगी, दूसरा health benefit है हमारे बालों के लिए, rice water को बालों में कैसे यूज़ करना है, पहले आप शंपू करें, उसके बाद आप conditioner लगाएं, फिर आप इसको rice water को बालों में spray कर दें, spray करने के लिए आप 50 मिंट के बाद इसको ठंडे पानी से धो दें, फिर इससे आपके बाल बहुत लंबे और घने हो जाएंगे और चमकदार बन जाएंगे, जो भी आपके रुखे बाल हैं वो इससे उनमें एक नई चमक आजएगी rice water को यूज़ करने से, तीसरा health benefit है हमारे सेहत के लिए, rice water को हफते में एक बार पीएं और जरूर पीएं, इस पानी को पीने से आपका constipation में relief होगा, आपका diarrhea ठीक होगा और इससे आपका metabolism भी बढ़ेगा, तो आज के लिए बस इतना ही, अब हम फिर आएंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक like करे, subscribe करे और share करे हमारी वीडियो, thank you